हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो मैं चैनल आज की वीडियो में लेके आई हूं आप लोगों के लिए एक बहुत ही आसान और बहुत ही छोटा सा पैटन ठीक है छोटा सा मैं इसलिए कह रही हूं क्यूंकि यह है तो छैप रोका लेकिन यह सिर्फ दो रो में आता है और दो रो के लिए यह पैटन बहुत ही सुन्दर और आसान है जो लोग अपने बेबी के लिए स्वेटर बनाना चाहते हैं उसको ओल ओवर यह वाला पैटन दे दीजे और उसके बाद फुल में आप बना लीजे बहुत ही सुन्दर आता है और अगर ऐस बोडर आप इसको यूज करना जाते हैं तो यहां पर जैसे मैंने दो रो का गैब दिया है आप भी दो रो के बाद पैटन बनाईए दो रो सिंपल बनाने के बाद पैटन बनाईए तो काफी अच्छा बॉडर निकल के आएगा ठीक है जैन स्वेटर या लेडी स कारडिगन में भी आप इसको अपलाई कर सकते हैं तो इसके फंदे आप दो के मल्टिपल में ले लीजिए ठीक है दो के मल्टिपल में लेजिए एक एक्स्ट्रा कर लीजिए बस एक एक्स्ट्रा करेंगे तो क्या होगा लास्ट में एक हमारा एक्स्ट्रा रहेगा जैसे कि हम सुरू में एक एक्स्ट्रा लेते हैं वैसे हमारा एक लास्ट में एक्स्ट्रा आ जाएगा एजस्टीच ठीक है पैटन बनाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बेल आइकन के साम क्योंकि जब मैं इस तरह के चोटे चोटे पैटन या बेबी स्वेटर के या कार्डिगन के वीडियो ले के आती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए ठीक है और अच्छा लगे तो फिर लाइक और सेयर भी कर दीजेगा तो चले इसको बनाना सुरू करते हैं कोई भी बॉर्डर ले लीजी आप ठीक है बॉर्डर लेने के बाद चार रो हम सीधी सीधी बनाएंगे ठीक है इस तरह से सीधी तरफ सीधा उल्टी तरफ उल्टा शुरू के चार रो यहाँ पे मैं बॉर्डर के बाद सिर्फ दो रो बनाऊंगी उसके बाद हम जब दूसरा पैटन देंगे उनके बीच में हम चार रो का गैप रखेंगे ठीक है यह देखे 1st row complete होगी border के बाद की 1st row complete कर लेंगे 2nd row हम इस तरह से पर्ल में बनाएंगे उल्टा सीधी तरफ सीधा उल्टी तरफ उल्टा ठीक है आप चाहें तो इसे 4 row बना लीजिए लेकिन जब 1st में पैटन देंगे तो 2 row के बाद ही दे देंगे क्योंकि ज्यादा gap लगता है तो यह row complete करके आते front row में ठीक है यह देखे front row में आगे हम अब क्या करना है पहला फंदा slip कर लेंगे धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा कर लेंगे ठीक है एक फंदा slip करेंगे एक फंदा उल्टा एक फंदा slip एक फंदा उल्टा इस तरह से हम पूरी एक row complete करेंगे बहुत ही easy है खास कर कि यह pattern मैं beginner के लिए बना रहे हूं जिनको नहीं आता है समझ में ज्यादा जिनको pattern समझ में नहीं आते हैं उनके लिए यह बहुत अच्छा pattern है ठीक है एक ऐसी skip कर लेंगे एक धागे को आगे ही रखेंगे इस तरह से उल्टा बना लेंगे और यहां पर last वाला फंदा उल्टा बना लेंगे ठीक है इस तरह से बराबर पहला फंदा एक्ष्ट्रा और लास्ट फंदा एक्ष्ट्रा बराबर फंदे बनाने के लिए क्या करना है आपको दो के multiple में फंदे लेने, एक extra लेना है, ठीक है, अब back side से क्या करेंगे हम, जो हमने बनाया था उसे तो बना लेंगे, उल्टा ही, और जो हमने skip किया था, उसको धागा आगे करके, इस तरह से उल्टा बना लेंगे, धागा पीछे करेंगे, जो बनाया था उल्टा फंदा, उ और जो skip किया था, उसे सीधा बना लेना है, तो क्या है इसमें, एक उल्टा और एक सीधा, बस ये देख लेना है आपको, उल्टा आपको वही बनाना है, जो पहले से ही बना हुआ है, पहली रो में बना हुआ है, और सीधा उसे बनाना है, जो हमने skip किया था, जो बिना बना लिया था ठीक है इस तरह से एक उल्टा धागा आगे एक सीधा धागा पीछे एक उल्टा धागा आगे एक सीधा साथ साथ में देखते रहिए कहीं आप उल्टे में यह उल्टे को सीधा मत कर दीजी ठीक है यह उल्टा है फ्रंट साइड से उल्टा बनाया था बैक साइड से बनेगा, और जो हमने skip किया था, जो फंदा हमने skip किया था, उसको हम back side से इस तरह से यह देखे, सीधा बना लेंगे, ठीक है, यह देखे, यह हमने बनाया था, यह उल्टा बनेगा, और यह जो बीच का फंदा है, जो skip किया था वो सीधा बनेगा उल्टी साइड से तो देखे उल्टा और skip किया वाला फंदा उल्टी तरफ से सीधा उल्टा सीधा बस दो रो में हमारा pattern आता है बागी आपको देखना है बीच में gap कितना रखना है आपने यहां पर मैंने दो रो का gap रखा हुआ है दो रो बनाए है फिर मैंने pattern बना दिया अब हम चार रो का gap रखेंगे ठीक है चार रो सीधा सीधा बना लेते देखे बहुत सुन्दर आता है border में भी आप इसको यूज कर सकते है ठीक है थागा पीछे करेंगे अब क्या करना है हमको सीधा सीधा ही बना लेना है अब देखे आपको gap कितना रखना है दो रोका रखना है चार रोका रखना है चै रोका है तो उस असह आपसे pattern आएगा चार रो का gap बना करके देख लेते एक बार यहां पे हमारा 2 रो का gap है यह देखे अब यह फूस्ट रो है सीधी सीधी आएगी फूस्ट रो फिर इसके बाद उल्टी second रो उल्टी आएगी 3rd रो सीधी आएगी और 4th रो उल्टी आएगी ठीक है, तो आते हैं हम इसके बाद $5 रों हैं, देखे, पैटन के बाद सीधा बनेगा, फिर उल्टा सीधा उल्टा, तो 4 रोग करके आ जाते हैं, front side में, तो देखे, 4 रोग का gap हमने दे दिया है, फिर से पैटन बनाएंगे, और पैटन वही आएगा, ठीक है, ठागा आगे क जो किया है हमने फण्दा जो बिना बनाई इस तरह से ले रहे है जिस फंदे को इसी को हम बैक साइट से सीधा बनाएंगे ठीक है और जो हम यह उल्टा बना रहे हैं यह back side से भी उल्टाई ही आएगा इस तरह से बहुत ही देखे किता easy pattern है एकदम से समझ में आजाएगा आपके एक skip कर लेना है एक बना लेना है बस last वाले को सीथा बना लेंगे यह हमारा देखे pattern हो गया है दो रोगा pattern है और बहुत ही आसान pattern है देखे यह उल्टा है न इसको उल्टा ही बना लेंगे धागा पीछे करेंगे एक सीधा बना लेंगे धागा आगे करेंगे जो बनाया है उसको उल्टा बना लेंगे जो नहीं बनाया था उसको सीधा बना लेंगे उल्टा और सीधा इसी तरह से यह हमारे पैटन, दूसरा पैटन, दूसरा पैटन बन रहा है, तो देखिए दो ही रो, छे, आठ रो, छे रो का भी बना सकते हैं, आठ रो का भी बना सकते हैं, गैप अगर आपको ज्यादा देना है, तो आप इसमें छे रो भी कर सकते हैं, ठीक है, अगर गैप आपको कम देना है तो आप 2 ही रो बनाईए और इसमें मैंने आपको दोनु चीज दिखा दिया है दो रो का गैब भी बता दिया है और 4 रो का गैब भी तो इस रो को कम्प्लीट कर लेते हैं समझ मा आगया होगा आपको कि जो फंदा उल्टा बनाए था वो उल्टा ही बनेग ठीक है रो कम्प्लीट कर लेते हैं तो यह देखे यह दो रो का गैप है और यह 4 रो का चार रो का गैप अच्छा लग रहा है क्योंकि दो रो में एकदम नजदीग नजदीग आ जाएगा अगर आपको नजदीग बनाना है तो यह देखे यह पैटर्न यहां पे आ जाएग इतनी सी जगह चूटेगी और इस तरह से आ जाएगा, ठीक है, देखे, दो तीन पैटर्न बनाने के बाद कुछ इस तरह से दिख रहा है, बहुत ही सुन्दर लगता है, और जितना ही सुन्दर है उतना ही इजी भी है, ठीक है, आप इसको बेबी स्वेटर में अल ओवर अपल कर सकते हैं, ठीक है, जैन स्वेटर में भी आप इसको अपलाए कर सकते हैं, देखे, और जब आप दो ही रोका बनाएंगे गैप, तो इतना ही गैप आएगा, और चार रो में इतना गैप आएगा, बाकि आपको देख लेने, आपको गैप कितना चाहिए, अगर ज्यादा च कम चाहिए, तो दो रोवी, ठीक है, तो कैसा लगा आपको यह पैटर जरूर बताइएगा, अच्छा लगा तो प्लीज, लाइक सेयर जरूर कर दीजेगा, नए है चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, बैल आइकन के साथ, क्योंकि जब भी कोई मेरी नई आपके पास आजाएगा, ठीक है, तो चलिए, इस वीडियो को यहीं पैयन करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए, बाइ-बाइ